हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। और आज हम ये सीखेंगे कि आप किसी भी कंपनी के मोबाइल फ़ोन में कैसे home screen पर अपना wallpaper set कर सकते हैं। वो चाहे आपका फ़ोटो हो या किसी अननोन पर्सन का फ़ोटो है, डज not matter. यहाँ पर आप किसी भी फ़ोटो को wallpaper के रूप में सेट कर सकते हैं। सो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हे दोस्तों, उससे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसे और भी नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए, और साथ ही में घंटा को दबाना कभी मत भूलें। सो चलिए, उसके लिए सबसे पहले आपको अपना गैलरी ओपन करना है। गैलरी हर एक बंदे के मोबाइल फ़ोन में होता है, तो गैलरी ओपन कीजिए। गैलरी ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको वो फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है जिस फ़ोटो को आप wallpaper पर सेट करना चाहते हैं। सो गाइज, यहाँ पर मैंने एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया है, इसको हम सेट करना चाहते हैं अपने wallpaper पर। तो उसके लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ आपको सेट एज wallpaper पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप इसको इस तरह एडजस्ट कर ले। एडजस्ट करने के बाद आपको अप्लाई पर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिए जाएंगे। एक, अगर आप लॉक स्क्रीन पर सेट करना चाहते हैं तो वो सिलेक्ट कीजिए, यानी कि जब आपका फ़ोन लॉक हो तब ये फ़ोटो शो करना चाहिए, तो उसके लिए आपको पहला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। सेकेंड ऑप्शन कि आपको यहाँ पर केवल home screen पर ही शो करेगा जब आपका मोबाइल फ़ोन अनलॉक होगा। तो हम यहाँ पर home screen पर सेट करना चाहेंगे, जब मेरा मोबाइल अनलॉक हो तभी ये फ़ोटोज मेरे wallpaper के रूप में शो करे। तो हम सेट एज home screen पर टैप करते हैं एंड यहाँ पर हम वेट करते हैं। वेट करने के बाद बैक आते हैं। सो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ home screen पर वो फ़ोटो सेट हो गई है। सो गाइज, ऐसे कर कर आप किसी भी कंपनी के मोबाइल फ़ोन में wallpaper set कर सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो को अब एंड करते हैं। I hope guys ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। इससे आपको हमेशा हमारे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। So bye bye and take care.